आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम करेंगे कक्षा दो का पाठ नंबर चौदह, पाठ नेम नटखट चूहा। नटखट मीन्स शरारती चूहा। तो शुरू करते हैं। बच्चों, एक था चूहा, बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाक। नटखट मीन्स शरारती। कुछ न कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता रहता था। एक दिन उसने अपने दिल में सोचा, आज मैं शहर जाऊंगा। बारिश के कारण बिल से बाहर निकले बहुत दिन बीत गए हैं। बिल क्या होता है? जहाँ पर चूहा रहता है, चूहे के घर को बिल कहते हैं। घर में बैठे बैठे दिल घबरा रहा है। नटखट चूहा झटपट तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। झटपट मीन्स जल्दी से। वह मस्ती से झूमता हुआ चला जा रहा था कि रास्ते में उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी। दुकानदार अपनी दुकान खोलकर अंदर जा ही रहा था कि नटखट चूहा भी चुपचाप उसके पीछे अंदर चला गया। जैसे ही दुकानदार अपनी जगह पर बैठा, उसकी नज़र चूहे पर पड़ी। दुकानदार ने कहा, अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है? चल भाग जहाँ से। चूहा बोला, मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। दुकानदार हंसा, हा हा, हट जहाँ से, मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता। चूहा गुस्से से बोला, तुम मुझे कपड़ा नहीं बेचोगे? दुकानदार बोला, भाग जहाँ से। भाग मीन्स कि जहाँ से चला जा, बेकार मेरा समय बर्बाद ना कर। बर्बाद मीन्स वेस्ट। चूहा चिल्लाया, तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं? दुकानदार बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं। इस बार नटखट चूहे ने गाना गाया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कपड़े कुतरूंगा। कुतरूंगा मतलब टुकड़े टुकड़े कर देगा वो कपड़ों के। दुकानदार डर के बोला, चूहे भैया ऐसे ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का टुकड़ा देता हूँ। और उसने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। कपड़ा लेकर चूहा उछलता कूदता दुकान से बाहर निकल गया। फिर वह एक दर्जी की दुकान में आ पहुंचा। दर्जी मतलब टेलर, जो कपड़े सिलता है। चूहे ने कहा, दर्जी जी मुझे तुमसे कुछ काम है। काम? क्या काम? दर्जी ने गुस्से से पूछा। चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया और कहा, कृपया इस कपड़े की एक अच्छी सी टोपी सिल दो। दर्जी हंसा, चल हट यहाँ से, मेरा समय खराब ना कर, मेरे पास तेरे काम करने का समय नहीं है। दर्जी ने कहा। अब चूहे को गुस्सा आ गया। वह जोर से चिल्लाया, तुम मोरी मेरी टोपी सिलोगे या नहीं? नहीं नहीं नहीं, दर्जी ने कहा।
तो ठीक है, चूहा बोला और गाने लगा, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। दर्जी ने कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी बना देता हूँ। और थोड़ी ही देर में दर्जी ने चूहे के लिए एक सुंदर सी रेशमी टोपी तैयार कर दी। नटखट चूहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आईने में देखा। आईना मीन्स मिरर। ये टोपी तो एकदम सादी है, मैं इस पर चमकीले सितारे लगवाऊंगा, चूहे ने सोचा। वह कूदता फांदता दुकान से बाहर निकल गया। वह सड़क पर शान से चल रहा था कि उसकी नज़र एक छोटी सी दुकान पर पड़ी। यहाँ सुनहरे और रूपले सितारे बिक रहे थे। अंदर जाकर वह इधर उधर उछलने कूदने लगा। दुकानदार ने कहा, अरे चल जहाँ से, तू यहाँ क्या कर रहा है? चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए सुनहरे और रुपीले सितारे खरीदने आया हूँ। दुकानदार ने कहा, भाग जहाँ से, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश ना कर। एक चूहे को सितारों से क्या मतलब? तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं? चूहे ने गुस्से से पूछा। नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें सितारे नहीं बेचूंगा, दुकानदार ने कहा। फिर चूहे ने उत्तर दिया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, सारे सितारे बिखेरूंगा। दुकानदार ने कहा, चूहे भैया ऐसा ना करना, तो मेरी टोपी के लिए रंग बिरंगे सितारे दे दूंगा और यही नहीं, उन्हें तुम्हारी टोपी में टांक भी दूंगा। टांक मीन्स टोपी पर लगा दूंगा। अच्छा तो ज़रा जल्दी करो, चूहे ने कहा। टोपी बनकर तैयार हो गई। चूहा टोपी पहनकर आईने के सामने खड़ा हुआ तो खुशी से उसका मन नाच उठा। वह सोचने लगा, मैं भी किसी राजा से कम नहीं हूँ। मैं अपनी सुंदर टोपी किसे दिखाऊं? चलो अपनी चमकीली टोपी राजा को ही दिखाता हूँ। एक घंटे के अंदर ही NATKHAT CHUA राजमहल में राजा के पास आ पहुंचा। वह राजा के सामने जा खड़ा हुआ। राजा अचानक चूहे को देखकर बहुत हैरान हुआ। उसने पूछा, अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चूहे ने कहा, महाराज पहले ये बताइए कि मैं इस टोपी में कैसा लग रहा हूँ। राजा ने जवाब दिया, वाह तुम तो एकदम राजकुमार लग रहे हो। चूहा झटपट बोला, अच्छा तो फिर उतरो गद्दी से, जहाँ मैं बैठूंगा। गद्दी मतलब जहाँ पर राजे महाराजे बैठते हैं तो उनके बैठने की जगह को गद्दी कहते हैं। राजा को हंसी आ गई। उसने कहा, भाग जहाँ से, मेरा सिंहासन चूहों के लिए नहीं है। सिंहासन मीन्स राजा की कुर्सी, केवल एक राजा ही इस पर बैठ सकता है। चूहे ने पूछा, तो क्या तुम मुझे अपनी गद्दी नहीं दोगे? बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हें अपना सिंहासन नहीं दूंगा, राजा ने उत्तर दिया। तो तुम नहीं उतरोगे? चूहे ने फिर से पूछा। नहीं नहीं, राजा ने अपनी बात पर अड़ा रहा।
राजा ने आदेश दिया, पकड़ लो इस चूहे को। सिपाही चूहे को पकड़ने दौड़े। चूहा सरपट उसके बीच से निकल गया और सिपाही एक के ऊपर एक गिर पड़े। जी देखो, चूहा कैसे आगे निकल गया और सिपाही एक दूसरे के ऊपर गिर रहे हैं। अब चूहे ने अपनी कमर पर हाथ रखकर कहा, फिर चूहे ने कहा, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कान कुतरूंगा। कान मतलब ईयर्स। राजा ने सोचा, चूहे की फौज तो पूरे महल को तहस नहस कर देगी। वह डर से कांपने लगा। फिर चूहे ने कहा, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कान कुतरूंगा। राजा डर से कांपने लगा। कांपती आवाज़ में उसने चू कहा, चूहे भैया, तुम बेकार में नाराज हो रहे हो। मैं अपनी गद्दी से अभी उतरता हूँ और तुम शौक से जितनी देर चाहो इस पर बैठ सकते हो। चूहा बहुत खुश था। शान से वह सिंहासन पर बैठ गया और काफ़ी देर तक वहाँ आराम करता रहा। रात जब काफ़ी बीत गई, वह गद्दी से कूदकर नीचे आया और खुशी खुशी अपने घर को चल दिया। उसने शान उसने शान से अपनी चमकीली टोकी टोपी अपने सभी साथियों को दिखाई। सभी दोस्त उसकी कहानी सुनना चाहते थे। तो इसके साथ हमारी जो स्टोरी है वो ख़त्म होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी एक्सरसाइज के साथ।